दिएर फ्रेंट्स दिस इज निशान त्रस्तोगी एंड यूर वाचिंग सी एनर आइए अब इस कॉर्चिन को सॉल्व करते हैं कॉर्चिन करा कि विच आप दा फॉलिंग ऑप्शन इस नौट करेक्ट अब यह नौट करेक्ट यानि इनकरेक्ट को सबसे पहले सर्कल करेंगे बरना करेक्ट वाला ऑप्शन जोगा वो करेक्ट हो जाएगा वो टिक हो जाएगा ठीक ना पहरा कर रहा है कि वैल्यू आपको याद आ रहा है कि हैंडरी अगर फॉर्मूला आप लगाते हो तो यह जो है वो आता है पी इक्वल टू कि एच इंटू एक्स विएर पी जो होगा वो प्रेशर आफ गैस होता है ठीक है ना यह जो होता है वो प्रेशर आफ गैस होता है एंड एक्स जो होता है वो मोल फ्रेक्शन आफ गैस होता है ठीक है मोल फ्रेक्शन आफ गैस होता है ठीक है ना अब आप यहाँ पर एक बात देखे इसको हम क्वा quantity of gas कह सकते हैं क्योंकि यह mole fraction है यानि कि mole by total mole ठीक है ना तो हम इसको quantity of gas से भी relate कर सकते हैं अब आप एक बात देखिए अगर हम केज की value को calculate करें तो केज इक्वल्टू जो होगा वह आपको समयारा P by X हो जाएगा यानि अगर P constant होगा तो KH inversely proportional हो जाएगा X के यानि कि gas की quantity अगर बढ़ेगी यानि gas की solubility अगर बढ़ेगी तो KH की value जो होगी वह घड़ जाएगी अगर gas की solubility जो होगी वह बढ़ेगी तो KH की value क्या हो जाएगी घड़ जाएगी तो यहाँ पर यह यह दे रहा है कि the value of the hand is constant is greater for the gases with higher solubility हाला कि यह statement incorrect है at constant pressure होना चाहिए था ठीक है लेकिन फिर भी हम यह माल लेते हैं कि यह हमारा option होगा क्योंकि not correct बोल ला है भाई higher नहीं होगा higher solubility अगर होगी तो KH की value जादा नहीं होगी KH की value क्या हो जाएगी कि कम हो जाएगी यानि मेरा यह answer यह होगा वो correct answer यहाँ पर हो जाएगा क्योंकि उन्होंने incorrect option को पूछा है अब हम एक काम करते हैं कि बाकी के option को भी देख लेते हैं कि बाकी option में जो ऐसा नहीं कि कोई correction आ रहा हो चलो ठीक है तो कहरा कि the value of the molar depression constant depends on the nature of the solvent बिल्कुश सही है molar depression constant की value जो होती है वो solvent की nature पर ही depend करती है ठीक है solvent से ही आप उसके formula को भी generate करते हैं तो इसलिए यह correct option है इसके बात करा है कि relative lowering of the vapor pressure is dimensionless quantity यह भी ठीक है relative lowering of vapor pressure का formula आप क्या लगाते हो p0 minus ps by p0 equal to क्या होता है xb होता है xb क्या mole fraction यानि mole by क्या हो जाएगा mole हो जाएगा तो ठीक है dimensionless जो होगी वो यह quantity हो जाएगी ठीक है तो यह जो होगा यह भी correct है ठीक है और आपको not correct चाहिए इसके बाद डी बोल लाए कि the value of the hand is constant increase with increase in temperature अब देखे इसको indirect way में पूछा गया है कैसे अगर मान लो आपने क्या करा कि कोई भी solvent आपने लिया और उसमें gas को आपने क्या कि dissolve किया ठीक है ना अब गैस जितनी भी dissolve भी बट अगर आप इसको heat करना शुरू कर दोगे तो gas बाहर निकलनी शुरू हो जाएगी यानि gas की solubility जो होगी वो decrease हो जाएगी और जब gas की solubility जो होगी वो decrease हो गई और होने होने पर हेंडी लोग constant की value क्या हो गई इंक्रीस हो गई तो वही वो लाए कि the value of हेंडी लॉग constant increases with increase in temperature temperature बढ़ा है तो gas घटी gas की solubility घटी और हेंडी लॉग बढ़ गया temperature भड़ा तो Henry law भड़ा Henry constant भड़ा ठीक है न तो इसका मतलब है कि D option भी कैसा correct है यानि समझ में आ रहा है कि A option जोगा वो incorrect हो जाएगा यानि A option ही हमारा होगा अब इस question को solve करते हैं question करना कि the electron negatives of hydrogen, chlorine, nitrogen, oxygen and fluorine are 2.1, 3.0, 3.2, 3.5 and 4.0 respectively the strongest bond is formed between आप से कर रहा है कि अगर element की electron negativity value यह यह है तो इनके बीच में strongest bond किसमे बनेगा हमेसा ध्यान डखिएगा कि अगर आप strongest bond की बात करनी है तो आप जो होता है जो strength of bond होती है जो strength of bond होती है वो directly proportional होती है delta EN के जतना ज्यादा electron negativity difference होता है उतनी bond की strength जो होती है वो क्या ज्यादा होती है तो इक काम करते हैं कि सबकी value को रखके और उसका delta EN निकाल लेते है उलेक्टो negativity difference निकाल लेते हैं चलिए अगर आग ऑक्सिएन के हम बात करें तो इसकी इलेक्टो डेक्टी 3.5 दी गई है क्लोरीन की अगर देखे तो 3.0 दी गई है ऑक्सिएन की यहाँ पर 3.5 दी गई है फ्लोरीन की देखे 4.0 दी गया है तो हाइड्रोजन की 2.1 दिया है ऑक्सिएन की 3.5 है नाइट्रोजन की 3.2 दिया है और इसकी 2.1 है बस अब आपको समझ में आ रहा है कि आंसर क्या आएगा चलो देख लेते हैं वह यहाँ पर देखेंगे तो कितने का आएगा 0.5 का यहाँ पर अगर हम डेल्टा इन की वैल्यू को कैल्कुलेट करेंगे यह वैल्यू आएगी 0.5 की यहाँ पर डेल्टा इन को अगर हम कैल्कुलेट करेंगे यह आएगा 1.4 और यहाँ पर अगर आप डेल्टा इन को कैल्कुलेट कर र और यहां पर भी आपने 3.5 माइनस 3.0 किया तो 0.5 आएगा अब आपको सुन में आ रहा है कि सबसे यादा जो होगा वो इलेक्ट्रो डिफरेंस कहां पर है C वाले में है तो इसका मत्दब है कि आंसर आपका C करेक्ट हो जाएगा यानि कि HO बॉंड जो होगा वो सबसे यादा स्टॉंगेस्ट बॉंड होगा ठीक है तो इसलिए आंसर आपका C होगा आएगे अब इस कोश्चन को सॉल्व करते हैं कोश्चन करा के इंदर रेक्शन और रेक्शन में आप देख रहे हैं कि ब्यूटेनोग एसुट आपको दिया गया है और इसकी रेक्शन कराएगी है ल ब्यूटेनल दिया हूआ है और चसा अब आप देखेंगे तो क्या दी है ब्यूटेन दिया आप लिखना पर देखना अकर groteया लिएम ऐलुमिनियम हाइडु यह आपको याद cancer कि यह strong reducing agent है इस्प्रॉंग reducing agent है और यह क्या करता है कि यह carboxyl acid को विदा श들이 कीशने कुशना ड़ाई ड़ेता है कि यह क्या करेगा यह sunshine को diferen sometimes यह conquered यह बाकि करते हैं सारा वएसा का वैसा तो इसका मत्बब है कि इस पार्टपर कुई भी इफेक्ट नहीं डाला है इसके उपर डाला है तो यही पार्ड जोगा वह बदल जाएगा तो वहीं CS3 CS2 CS2 CS3 CS2 CS2 CS3 CS2 CS2 है और इसके बाद यह CS2 CS2 है यानि आंसर बी जोगा वह करेक्ट आंसर हो जाएगा अगले बार में देख रहे हो तो यह mild reducing agent है जो कि weak reducing agent होता है वो क्या करता है वो carboxylic acid को LDHID में बदलता है ठीके ना बड़ी एक ऐसा strong reducing agent है तो strong reducing agent जो होता है carboxylic acid को change करता है किसमें alcohol में तो यहां पर यह primary alcohol बन जाएगा यानि बी option आपका correct option हो जाएगा आए अब इस question को solve करते हैं question करहाएगी which of the following statement is not correct तो भाई not correct तो पहले circle करेंगे वरना हमारे पास stick हो जाएगा correct वाला ठीक है question बहुत ही आसान है conceptual है आपको समझ में आ जाएगा तुरंत आप इसका answer दे लेगा पहला का रहा है कि delta g is zero for the reversible reaction बिल्कुछ सही है आपको खिवार्सिटी कि लिए रिवर्सिवल रियक्षं के लिए इससे क्लिए जब आप इकलुबियोंर रियक्षे्ट्स करते हो तो इकलुबियोंर रेक्षटं में आप रियो है उसका उसको zero कर देते हो जब आप डेल्टा g की वैल्यू को calculate करρίوت कर थिए एक एल्टक ग्य जो है वो क्या है positive है non spontaneous reaction के लिए यह भी बिल्कुश सही है कि delta G जो होता है वो non spontaneous reaction के लिए क्या होता है positive होता है तो चलो भया यह जो होगा non spontaneous reaction और उसके लिए value positive तो फ़री spontaneous reaction के लिए क्या हो जाएगी तो वो negative होती है कि इसके spontaneous reaction के लिए यह तीन point होते है डेल्टा जी के बारे में जेनरली जो आप बताते हो रेक्शन के बेस पर ठीक है ना अब वो कहरा है कि पहला भी correct है दूसरा भी correct ए तीसरा कहरा है डेल्टा जी is negative for the spontaneous reaction सही है भाई तो पर चौथा ही option जो होगा वो कैसा होगा इंकरेक्ट हो गया कहरा कि data g is positive for the spontaneous reaction बस यही जो होगा वो option आपका सही हो जाएगा ठीक है क्योंकि positive जो होगा वो किसके लिए होता है non spontaneous reaction के लिए होता है यानि इसका answer जोगा वो the answer हो जाएगा इस question को solve करते हैं question बहुत आसान है और question के option अगर आप पढ़ेंगे तो आपको हो सकता थोड़ा confusion हो बड़ जब आप चार option पढ़ेंगे तो आपको इसका answer आजाएगा बैसे भी किसी question में सारे के सारे option पढ़ने चाहिए बहुत ज्यादा जूरी होता है और मैं यही करता भी बताने कोशिस करता हूँ देखे chlorophyll इस पहला कह रहा है कि compound that makes CO2 in plant बलकि आपको याद आ रहा है कि plant में CO2 का formation जो होता है वो chlorophyll का काम नहीं है ठीक है उसका काम क्या photosynthesis कराना ठीक है न दूसरा कह रहा है derived from him तीसरा कह रहा है a dipyrol pigment और चौथा कह रहा है a green pigment containing magnesium बस भईया आ आपको सवन में आ गया कि green pigment containing magnesium यानि इसका answer क्या हो जाएगा इसका answer D हो जाएगा यह green pigment है जिसकी वज़े से plant का color भी जो होता है वो green होता है और यह photosynthesis करने का काम करता है तो यहाँ पर इसका option जो होगा वो D हो जाएगा और इसमेटल जो होता है वो कौन सा होता है magnesium आए 2-methyl-13-butadiene is a basic unit of the polymer rubber is अब आप सोच हो जाला कि isoprene जो है वो किसकी basic unit है तो मेरे साफ से आपको option समझ में आ गया पहला कहरा है Buna S rubber दूसरा कहरा है Neoprene rubber तीसरा कहरा है natural rubber और चौथा कहरा Buna N rubber और answer क्या है इसका answer C है आपको समझ में आ रहा है structure भी मैं इसका बना जा रहा है तो चार कार्वन आप ले लो और 1 और 3 पर double bond लगाना है तो 1,2,3,4 तो 1 के बाद double bond आएगा और 3 के बाद double bond आएगा और 2 पर क्या जाएगा 2 पर methyl आजाएगा बाकि आप इसको complete कर दो carbon ने double bond बनाया है तो CH2 हो गया यहां 4 वैलेंसी complete होगे यहां 3 bond तो यह CH हो जाएगा और यहां 2 bond तो CH2 हो जाएगा यह जो है वह आपका आई सुप्रीन उनिट है और यह क्या करता है polymerize होके नेचर रबल का formation कर देता है ठीक है ना तो चलिए answer हो जाएगा आएव इस question को solve करते है question कर रहा कि the hydrolysis of one mole of the sucrose yield बहुत ही आसान question है आराम से लग जाएगा सुप्रोव के hydrolysis सोचलो ocean का answer आ गया कहरा कि 2 moles of galactose फिर कहरा 2 moles of glucose फिर कहरा 1 mole of glucose and 1 mole fructose और फिर कहरा 1 mole of glucose and 1 mole galactose तो आपके दिमाभाने बिल्कुल बात fi independent क्या कि अगर आप सुप्रोव की hydrolysis करते हो तो सुप्रोव की hydrolysis करने पर glucose बनता है और fructose बनता है ठीक है ना अगर आप C12S22O11 सुक्रोज की हाइडोलिसिस करते हो तो एक मॉलिकूल C6S12O6 और दूसरा C6S12O6 जिसमें ये क्लिटोडिक कमपाउंड है और ये जो है वो कैसा है इस तरह से आपको समझ में आ रहा है कि वन मॉल ग्लुकोज और ये क्या है फ्रक्तोज बनेगा और यहां बमीद करते हैं लेकिए थोड़ा से अगर माइंड को स्टूट करेंगे तो यह आंसर आज़ाम से किलियर हो जाएगा एक काम करते हैं कि सबसे पहले हम आइसो ब्यूटाइल एमीन का structure बना लेते हैं कि क्या है तो जेंदे का म常 प्रोपाइल और और भी है यह सा का ये थे जिक है और ामिन लगा दे तो ये बन जाएगा ये बन जाएगा फ्क न आप यहां पर अस टू लग जाएगा तो मेरे पास हो गाए का he अब आपको इसी का फॉर्मेशन करना है और वो भी गैबरिल थैली माइट रेक्शन में क्या करते हों कि पहले आप थैला माइट बनाते हो और यह बन जाता क्या थैली जो होता है वह इस तरह का होता है तो यह जो होगा वो क्या हो जाएगा थैली माइट रेक्शन हो जाएगा तो यह तो पर यहांप बेस के साथ रेक्शन करी और यहां से हटा दिया और हठाने के बाद हमने क्या करा किए c112 और यह double 1 2 ले लिया और nitrogen पर minus चाह जा गया और यहां पर sodium लग गया अब आप इसकी alkyl halide के साथ reaction करा देतों यहां पर br है br के साथ reaction करा दी यहां से n a br जो वो निकल जाएगा और n a br निकल गया तो n a br यहां से minus हुआ हो और जो product बन जाएगा वो यह बन जाएगा यह c112 यहां पर xi अब यहां पर इसके बाद कर तो hydrolysis कर देतों इसकी hydrolysis जैसे आप करते हो वैसे होगा इढर साइट अर यहां पर यह लग यह उच यह ब इस लग गया और आपको सम्ज्ण में आपने लिया था यहां पर वही आर तो सेंबर आ गया इसार में कोई चेंज हुआ कि इसका मतलब यह हुआ कि यह आर आपको मिला एलकाइल है यही आर आपको देख नहीं कि यह आर यह right option में क्या ये R है CH3 CH CH3 नहीं है गलत इस वाले में नहीं इस ट्रेट चेन यहां पर देख लेते हैं इसको जरह open कर लें तो अगर हमने open किया तो यह उडाएगा CH3 और यह C यह हो जाएगा यह CH3 और यहां पर CH3 और यह B R हो जाएगा क्यों क्यों क्योंकि एक कार्वन पर तीन नहीं बना रहा मतलब यह भी गरत हो गया तो भाई यह सही कौन सा हो गया यह अब देख लेते हैं हाँ सही है क्योंकि CH3 CH CH3 CH2 B R ठीक है यानि answer यहां पर D answer यहोगा वो correct I have this question को solve करते question करें कि which of the following iron has largest of hydration यानि कि आप से किस iron में सबसे ज्यादा hydration होगा beryllium 2 प्लस दिया है BA 2 प्लस दिया है K प्लस और Li प्लस दिया हुआ है अगर आप यहां पर देखो तो दो alkaline earth metal आपको दिये हैं और सबसे उपर beryllium होता है और दो alkaline metal दिये हूए है सबसे उपर lithium होता है और बीच में पोता है potassium होता है ठीक ना तो यहां पर आपको यह जब करते हैं किसी आई कंपाउंड को आपने क्या किया इसने क्टायन बनाए और डुनों के चारो अर यो फो क्या करता है वो वाटर और वाटर जो होता है वह फोलर कंपाउंड और इसके उपर partial minus 4 जाएगा यहाँ पर partial plus 4 जाएगा ठीक है ना अब इसका dipole moment की value अगर देखेंगे तो आपको सवन में आ रहा है कि dipole moment जो होगा उसकी कुछ ना कुछ value जो होगी वो आईगी loan pair जो होगे इसके loan pair जो होगे वो उपर की direction में लगाएंगे यानि कुल मिलाके उपर की तरफ जो होगा यानि dipole moment की कुछ ना कुछ value आ रही है dipole moment की value आने का मतलब है कि यह कैसा compound है polar molecule है यह कैसा है polar molecule है चले भाई ठीक है तो अब क्या होगा कि इसके यह कैसा आइन है formation हो रहा है हा भई हो रहा है attraction focus लग्र ही attraction force is called a bond यहा पर bond का formation हो रहा है तो इसका मतलब है यह energy जो होगी हों क्या होगी released होगी energy जो होगी निकलेगी और इस इनर्जी को नाम दे देंगे है hydration energy इसवाध घर कपा बताओ कि अगर water तो बहुत सारी energy भी निकलेगी यानि कि hydration बढ़ेगा अगर hydration बढ़ेगा तो heat of hydration भी बढ़ेगी हीट ऑफ hydration जोगा उसकी value भी क्या होगी बढ़ जाएगी तो मिरा के हमसे heat of hydration ने पूछ रहा है हमसे पूछ रहा है कि hydration कहां पर ज्यादा होगा अब एक बहु sug alcoholic पार्ट को खीचने के लिए क्या चाहिए तो आप सीधे बोलोगे कि सर जितना ज्यादा पॉजिटिव चार्ज होगा जितनी ज्यादा चार्ड डेंस्टी होगी उतना ही ज्यादा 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 लगेंगे और उतना ही ज्यादा हाइड्रेशन होगा तो मैंने का इसका मत आईनिक साईज्स कम होगा तो इसका मत्तब कि उसका जर्ट एफ्यक्टिव जड़ा और उसकी बज़ए से वह पार्ट बस आप अब जर्ट सोचो इसका चोर्ट झोटा है ये जर्ट एक एंसल ओगया इन ठीक है एक बात और भी आप समझते हो कि आप इरियोडी टेबल में left to right जाते हो तो side जो होता है घड़ जाता है तो beryllium का side जो होता है वैसे ही lithium से कम होता है तो इसकी वज़े से सारे का सारे parameter यहां पर आ रहे हैं तो beryllium जो होगा वो correct answer हो जाएगा यानि answer A जो होगा वो correct हो जाएगा largest of hydration के लिए है कहरा कि bond angle is minimum for which of the following और आपको दिया हुआ हुआ H2T फिर H2O फिर H2S और H2SE मतलब आपको सहन में आ गया कि यह सारे के सारे जो है वह oxygen family के member है तो चली देखते हैं देखो हमने क्या करा यह लिखा भाई oxygen के बाद sulfur के बाद आएगा selenium और selenium के बाद आएगा क्या tellurium अब यहां पर हमने सब जगह hydrogen को लगा दिया H2S, H2O कर दिया H2S, H2SE और H2T कर दिया गुरुप में आप top to bottom जाओगे तो भाई bond angle का क्या पंगा होता है यह बात आपको भी पता है कि bond angle top to bottom जाने पर degrees करता है अगर surrounding atom जो होते हैं वो same होते हैं तो यहां पर आपको समझ में आ रहा है कि surrounding atom के होंगे वो क्या है सेम है सारे के सारे क्या है hydrogen है तो bond angle जोगा वो electronegality घटने के साथ साथ जो होता है वो घटता जाता है दूसरी एक बात और और भी है कि यहां पर क्या इस case में जो होता है इन तीनों में जो होता है वो एक rule ल तो अब इससाब से आपको समझ में आ रहा है कि यह जो होगा इसमें option जो होगा वो h2t जो होगा वो correct option हो जाएगा ड्रेगो शुरूल आपसे यह कहता है कि अगर surrounding atom की अगर आप electronegativity की बात करते हो और electronegativity 2.1 से कम आती है तो उस case में जो होता है उस case में bond जो hybridization होता है व और धीरे धीरी ये value घटती चली आ रही है सही है ना तो उस case में क्या है कि यहाँ पर जो bond angle होगा वो भी क्या होगा वो भी घटता चला जाएगा तो top to bottom जाने पर bond angle घटता है और h2t जो होगा वो इसका answer हो जाएगा आए विस question तो solve करते हैं question कर रहा कि assertion, assertion reason का question है कर रहा कि orthoboric acid behaves as a Lewis acid ठीक है और दूसरा कर रहा कि it donates an electron pair to the iron and form a tetrahedral metaborate तो अब correct option आपको बताना है दिया है option A, assertion गलत है और reason सही है फिर कर रहा सरसन सही है reason सही है बट correct explanation नहीं नहीं है reason यानि की correct explanation नहीं है फिर कर रहा है सरसन सही है और reason जो है वो कहला है गलत है तो चलो भी या देख लो तो पहले बेक बार बताओ कि orthoboric acid का formula क्या है तो आपको समन में आता है कि H3BO3 होता है orthoboric acid का formula इसको हम नाम देते हैं boric acid इसको boric acid और इसको नाम देते हैं orthoboric acid ठीक है ना तो यह बात आपको सौन में आगए तो यहीं boric acid है और यहीं orthoboric acid है अब होता क्या होता यह है कि जब आप इसको water में dissolve करते हो तो water में dissolve करने पर इसका structure कुछ इस तरह का होता है sp2 hybridization होता है water में जैसे आपने dissolve किया तो water के oxygen इसको lone pair electron दिया आप वह समझ में भी आ रहा कि boron जो होता है उस पे कितने electron होते हैं 5 और 5 होते तो 2-3 valence cell में कितने electron है 3 और 3 है 3 bond बना लिए तो total कितने electron हो है 6 electron deficient है और deficient है तो क्या हो जाएगा भई Lewis Acid क्या हो जाएगा Lewis Acid तो यह कह रहा कि भई जो है वह Lewis Acid की तरह work करता है तो ठीक है आपको समझ में आ रहा है कि water के साथ यह reaction करता है reaction करने के बाद में यहां से boron water के OH- ने lone pair electron दिया यहां पर यह OH यह OH आ गया यह OH आ गया water से आता है ना कि boric acid से boric acid कोई भी H- प्लस-इन को release नहीं करता है यानि कि boric acid Lewis Acid तो है electron pair तो accept करता है बट यह protic acid नहीं है क्यों क्योंकि यह H- प्लस-इन नहीं देता है H- प्लस-इन देगा तो होगा protic acid तो protic acid नहीं है लेकिन Lewis Acid है चलो भाई ठीक है पहला हो गया दूसरा करता है इसको जिसको metaboric acid कहता है इसका boratine अगर देख लो तो B02- जो होता है boratine होता है जो कि borax weed में जो कि borax weed में जो होता है वो color को भी produce करने के लिए जो होता है वो use किया जाता है हाला कि इससे borax weed नहीं होता है वो borax आप लेते हो वहाँ से borax weed बनता है वहाँ पर भी metaborate बनता है बहाँ संद्य है और यह जो होता है यह इस तरह से नहीं बनता है कि इलेक्ट्राण पेर डूनेट कर दे रहा है और एक टेट्रहेडल इसकी शेप बन रही है ज्यादा ज्य हो जाएगा यहाँ वो माइनस हो जाएगा यह वो माइनस हो जाएगा तो यहाँ पर क्या होता है इसका कैसा होगा रॉंग हो जाएगा असर्षन जोगा इसका सही हो जाएगा यानि मिरे पास आंसर जोगा वो क्या होगा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा तो डी आंसर जोगा वो correct यहां पर हो जाएगा आए इस question को solve करते हैं question करते हैं which of the following outer electronic configuration is not correct तो भाई है not correct तो सबसे पहले circle करना है और incorrect को ही हमको ढूनना है देखे बहुत ही आसान है outer electronic configuration दिया गया है आराम से इसको solve कर देंगे बढ़ फिर भी जो 30 mistake हो जाती है तो भाई आपको अगर mistake लगता है अगर आसानी से लग गया ठीक है नहीं लगता है तो आप ऐसा गरो सब के electronic configuration लेख लो कोई रिक्कत रही है दो मिनटे के अंदर यह solve के एक मिनटे पर solve हो जाए चलो देखते हैं देखो oxygen का atomic number जो है वो कितना होता है 8 होता है तो यह जाएगा 1s2 फिर हो जाएगा 2s2 और 2p4 हो जाएगा 4 और 4 और 8 एलेक्ट्रॉन हो गया ठीक है ना अलुमिनियूम का कितना होता है 13 होता है तो यह जाएगा 1s2 2s2 हो जाएगा 2p6 हो जाएगा 3s2 हो जाएगा यह 10 एलेक्ट्रॉन हो चुकी है और 13 लगना है तो 3p1 और यहाँ पर तो 3s2 3p3 है यही मेरा incorrect हो नाइट्रोजन का 7 होता है तो यह जाएगा 1s2 2s2 2p3 चलो देख लो यहाँ 2s2 2p1 है 2s2 2p3 है सही है ठीक है यानि कि incorrect जो आपका option आजाएगा वह option भी हो जाएगा आईए अब इस question को solve करते है question आप से करा कि in rosenmund reduction the compound reduced is rosenmund reduction में कों सा compound जो होता वो reduced होता है अब आपको याद आ रहा है rosenmund reduction याद कीजिए तो rosenmund reduction में आप क्या करते हो कि आप acid halide की reaction कराते हो इसके साथ में palladium और BSO4 के साथ में और इसको reduce कर देते हो और कहा है में reduce करते हो aldehyde में यह actual में aldehyde क preparation होती है किस से carboxylic acid halide से अब भाई जड़ा देख लो यहाँ पर आपको दिया है amide नहीं होगा aldehyde नहीं होगा acid chloride होगा और alkyl cyanide नहीं होगा ठीक है ना यानिकि यहाँ पर आपके पास correct option जोगा वो C होगा आए अब इसको solve करते हैं के रहा which of the following has higher paramagnetic character आप से के रहा कि वह एनाई 2 प्लस है mn2 प्लस है fe 2 प्लस है और co2 प्लस में किस में जोगा वो higher paramagnetic character होता है तो दिखो एक बात यहाँ पर समझ लो कि paramagnetic nature जो होता है यह paramagnetic nature जो होता है वो directly proportional होता है number of unpaired electron की ठीक ना जितने ज्यादा unpaired electron होंगे उत ज्यादा paramagnetic nature होता है तो चलिए देख लेते हैं उत्तरा ज्यादा magnetic moment भी होता है आप यहाँ पर देखो एक ट्रिक भी मैं आपको बता दे रहा हूं कि सपोच करो कि निकल है निकल का atomic number कितना 2 है और 28 है और इस पर चार्ज कितना प्लस 2 है ठीक है इसके बाद में आप आ जा को है अगर कि यह सारे के सारे आप देखो तो सारे के सारे जो ए वह 3D series के element है तो 3D series में आप यह trick लगा सकते हो अगर आपके पास में plus 2 बाले ions है तो यह 2 आप अप हटा दीजिये जो भी electrons बचेंगे वह सारे के सारे जो होगे d के electrons होंगे मतलब कि ni2 plus में क्या हुझा 3D 8 3D शीरीज में लगती है कि आप यहां पर टू हटा सकते हो और बाकी बचयों से अब यहांगे तू क्यों और यहां पर लगा सकते हो क्रोमियम में भी आप यह लगा सकते हो क्रोमियम क्या हो जाएगा 24 आप 2 हटा दो तो क्या हो जाएगा 3D4 कब हो जाएगा CR2 plus में कैसे इसका electronic configuration होता है 4S1 3D5 आपने एक electron निकाला यहां से गया एक electron निकाला यहां से गया तो बचा क्या 3D4 बचा ना तो इसलिए कोई confusion मत रखना इस तरह से लग जाएगा अब आप कोई बात इस समझ में आगा कि यह क्या हो जाएगा आरगन हो जाएगा 3D8 हो जाएगा अब यह 3D8 हो जाएगा तो जरा 3D8 को देख लो ठीक है न तो यहां पर होगा यहां पर सारे के सारे एलेक्ट्रॉन वो कैसे अन्पियल्ड है यान की वैल्यू क्या जाएगी 5 यहां पर आजाओ आरगन में आगर बात करते हो तो आरगन का क्या हो जाएगा 3D6 तो 3D6 हो जाएगा तो यहां पर देख लो यह जाएगा 1,2,3,4,5 और यह 6 यानि कि यहां पर न की वैल्यू कितने हो जाएगे फॉर उसके बादा आज़ा है 27 27 यहां पर यह हो जाएगा आरगन 3D7 हो जाएगा ठीक ना अब 3D7 ओजाएगा तो यहां पर अगर आगर आप देखते हो तो यह जाएगा 1,2,3,4,5,6,7 यहां यहां पर अन्पेल एक्ट्रॉन कितने, पार नान्सर योगा वह आपका बी करेक्ट हो जाएगा आए अब इस को देखते हैं कोश्य करा कि इन ब्राउं रिंग टेस्ट इन दा कॉंप्लेक्स ब्राउं रिंग टेस्ट में इस कॉंप्लेक्स में अगर देखें तो यहां पर आइरन की और प्लस वन आती है और प्लस वन क्यों आती है क्योंकि यह होता है वह प्लस यानि पॉजिटिव लिगेंड की तरह वर्क करता है और सेलफेट पे तो तुमको पता है हाँ तो आपको यहां पर यह टू माइनस है तो यह टू प्लस होना चाहिए यानि कि आइरन पर क्या आती है और इसका नाम लिखते है यहां पर आउप नाइट्रोसाइलियम भी लिखा जाता इसके लिए और नाइट्रोसाइलियम भी लिखा जाता है और आप इसको कंपेर कर सकते हो किसको कार्बोनियम से किससे कर सकते हो कार्बोनियम एम आ गया मतलब क्या है फॉसिटिव चार्ज है तो यहां पर क्या है कि यह एनो जो है एनो प्लस की तरह जो होता है, नाटिक ऑक्साइड, एनॉप प्लस की तरह जो होता है, लेगेंड की तरह विहब करता है, आंसर योगा, बी करेक्ट हो जाएदा, आईए आप इस कोश्चन के सॉल्व करते हैं, कोश्चन आप से करा है कि, विच रिजेंड ब्रिंग्स अबाउट ड बनाना है तो उस case में आप किस region का use करेंगे क्या bromine water का use करेंगे नहीं करेंगे क्या आप NBR का use करेंगे ना क्या PBR3 का use करेंगे हाँ भाई करेंगे हम phosphorus के साथ में iodine मिलाते हैं और alcohol से alkyl chloride बनाते हैं ठीक है ना यानि कि यहाँ पर answer जो होगा वो C correct हो यहां पर alcohol के लिए alcohol से alkyl chloride बनाने के लिए वो हम यूज करते हैं PBR3 को answer C correct हो जाएगा आए अब इस question को देखते हैं question कहरा है कि the product form in the reaction sequence आपको cyclohexanol दिया है और concentrated H2SO4 और साथ में BR2 के साथ reaction कराएगी है अब अगर आप option A में देखो तो दोनों जो हैं wedge पे दिये गए हैं BR आगर आप यहाँ पर देखो तो BR dash पे हैं और Hbatch पे हैं यहाँ पर देखो तो दो BR जो है वो अलग अलग एक wedge पे एक dash पे हैं और अगर यहाँ पर देखो तो hydrogen dash पे हैं और यह wedge पे हैं ठीक है ना तो अगर हम वोने क्या करा Concentrate a to iso4 मिलाया तो उस ने एक प्लस दिया और एक प्लस को इसने लून पर electron दिया और देने के बाद इसने good leaving group बना दिया और यह बन गया क्या good leaving group बन गया और good leaving group का काम है leave करना तो अब यह leave हो जाएगा तो यहाँ से कि वॉटर योगा वो लीव हो गया और्लीव होने के बाद में यह बन जाएगा साइकलो एक्साहिएं अभ इसी परोष का हैड्रोजन होगा वह यहां रिज़ोग。 और हें में रिलीज होने के बाद यह यहां से het Store में 우리가 रिलीज हो जाएगा और यह बन जाएगा किया साइक्लोहकसीन का formation हो जाएगा यह मेरे पास क्या बन गया साइक्लोहकसीन बन गया अब इसका हम को करना है क्या bromination और bromination की process आपको याद आ रहे है कि anti-edition होती है ठीके न यह process कैसे होती है anti-edition होती है anti-edition का मतलब यह होता है कि दोनों bromine जो होते है यहाँ ब्रोमीन लगेगा यहाँ ब्रोमीन लगेगा डबल वन तूटेगा तो यह वाला कहाँ जाएगा डैश पे यह जो है वेच पे वह जाएगा डैश पे तो समझ में आ रहा है कि भई वेज जो डैश वाला यानि option C जो होगा वो correct option हो जाएगा ठीके ना तो इस तरह से प इस standard state में आपको enthalpy इसकी बात बतानी है conceptual question है आपको समया रहा है कि standard state में अगर आप enthalpy को देखते हो तो वो क्या हो जाती है जीरो वो क्या होती है जीरो ठीक है तो इसका answer जो होगा वो भी answer correct हो जाएगा लिखाए कि different for each element नहीं होगा unity नहीं कह सकते है less than zero तो भई minus भी होता है प्लस में भी होता है समझ रहो ना तो इसलिए confusion दिमाग में रहेगा बढ़ जीरो जो होता है वो standard state में माना जाता है इसलिए यहां पर हम इसको क्या कहेंगे answer बी जो होगा correct हो जाए question करें कि सह सेविक्ता आवंद सिधान्त के आधार पर समझाए कि वर्ग समतली संद्शना वाला NICN whole 4 2-1 प्रति चुम्बकी है तथा चतुषफल की संद्शना वाला NICL 4 2-1 अनुचुम्बकी है तो आपको क्या करना है कि सह सेविक्ता आवंद सिधान्त यानि की वैलेंस बॉर्ण थियोरी वी वी टी के आधार पर यह बताना है कि जो वर्ग समतली संद्शना वाला NICL whole 4 2-1 प्रति चुम्बकी है और यह अनुचुम्बकी है तो अपने जो उपसे सिधान्त के जो मैंने आपको सह सिधान्त आवंद सिधान्त का जो मैंने वीडियो लेक प्रति चुम्बकी और अनुचुम्बकी का मतलब क्या होता है मैं अगर तुम से कह दूँ कि प्रति चुम्बकी का मतलब क्या है तो तुम बोलोगे कि सारे के सारे एलेक्ट्रों जो होते हैं वो कैसे होते हैं अगर सारे के सारे एलेक्ट्रों जो होते हैं तो उस केसमें वह एक electron जो होगा वो कैसा हो जाएगा unpaired होगा यानि कि वो electron single electron होगा और उसकी बज़े से वो magnet की तरफ चुम्बक की तरफ आकरशित हो जाता है तो अब यहां पर हम क्या करेंगे इनकी संदेशना भी बनाएंगे और संदेशना बनाने के साथ साथ इसको देखेंगे कि भाया य से साथ से आप इसको लिखते जाएंगे और इसके theory को लिख लेंगे ठीक है ना देखें सबसे पहले हम क्या करते हमें निकल क्या पता चलना चाहिए कि atomic number कितना है यहां पर हमने पहला example ले लिया आफ में हम इसको X मान लिए plus मुल्स बराबर इन सबी का योग सबके Tomä exhib के अबेस के बराबर होता है तो यह क्या माईनस टू हो जएगा क्या माईनस ढू हो जएगा माईनस टू यानि कि X बराबर होगा माइनस 2 प्लस 4 हम 4 को इदर साइड ले गए तो यह प्लस 4 हो जाएगा यानि X का मान जो आ गया वो कितना है कि 2 आ गया इसका मतलब है कि निकल जो होगा वो यहाँ पर क्या है प्लस 2 अक्सिक्रन वस्ता में है और आपको याद आ रहा है कि उप्स है सेंव्यक योगिकों में हम प्लस 4 को नहीं लिखते हैं बलकि रोमन लेटर में लिखते हैं तो रोमन लेटर में हम 2 लिख देंगे यहाँ पर हाला कि आप कॉंपटिशन लेबल में जाएगे तो वहां पर बलस 2 लिखा जाता है seulement आप यहाँ पर इसको क्या है जाद तर्केश में रोमन लेटर में लिखा दिया जाता है तो कोई दिक्तित नहीं है यहाँ पर हमने निखा दिया हम कोई बात यह पता चलगे कि निकल जो होगा कि हो उलेटर्वाहे संक्या में है तो अब निकल का परमाण क्या होता है 28 होता 28 का मतलब 18 तो हो गया क्या आरगन का उसके बाद क्या हो जाएगा उसके बाद हमने लिग दिए यहां पर 3D8 और 4S से इलेक्ट्रॉन निकाल दिए 4S 0 हो जाएगा 4P मेरे पास 0 जाएगा और यहां पर 4D की आवश्यक होते है तो इस में उच्छाएगा 1 के बाद 2 हो जाएगा 3 हो जाएगा 5 उच्स हो जाएगा इस में इस में कितुर् Rafael और 7 ऌने 4E में सिनाइट निकल से जिनने के लिए आते हैं तो साइनाइट जो होता है वह कैसा होता है? प्रबल, लिगेंड का काम क्या होता है? प्रबल, लिगेंड का काम यह होता है कि धातू के यह समय सब्स बीचंट उ 않았े उन God two three four five six और seven eight यानि एक डी कच्छक जो होगा वो कैसा होता है खाली हो जाता है अब इसके बगल में एस का है और इसके बगल में किसका है पी का है ठीक है ना अब आपको कितने खाली कच्छक चाहिए लिगेंड के लिए कितने खाली कच्छक चाहिए आपने का सर चार मैंने का भ गया तीसरा और 14 मतलब कि ये आपने शंकरण करादिया बैस संकरण क्या हुआ कि हो इस संकरण क्या हो गया डी एसपी ्टू संकरण हो गया डी i perfect संक्रण से क्या हूआ चारों के electron donate करके योगिक बनाएगा तो इसने lone pair electron donate कर दिये और ये योगिक बन गया अब आप यहाँ पर देखो धातु के orbital यह वाले भी है और यह वाले भी है क्या इनमें कोई भी unpaired electron है unpaired electron का मतलब कोई भी single electron है और अयुगमित electron है नहीं आप बोले उस सारे के सारे कैसे तो आप यहाँ पर दिखोगे कि यहाँ पर आपने सह सविजित्ता आवंद सिधान्ट के अनुसार यह देखा है कि जो साइनाइड होता है वो एक प्रवल लीगेंड होता है और प्रवल लीगेंड होने की बज़य से यह electron को क्या करता पेर अप करता है और पेर अप करने के बज़य से हालाकि यह प्रवल लीगेंड की कहानी जो है वो cft ने दी थी crystal field theory ने दी थी ठीक ना तो crystal field जो बाद होगा वहाँ पर हम इसको पढ़ेंगे सिधान्त होगा वहाँ पर इसको पढ़ेंगे लेकिन अब चुकि इसको समझना है तो समझने के लिए यहें पर ही इसको बता दिया जाता है तो अब यह electron की पेरिंग हो गई अब उसकी बज़य से क्या हुआ कि यह चार जो हैं वो कच्छक जो की lower energy के थे वो खाली हो गए औ इन्होंने आपस में संक्रण कर लिया लगवग बराबर रूजा के orbital हैं कच्छक हैं और संक्रण करने के बाद चार कच्छक में साइनाइड ने लोन पेर इलेक्ट्रॉन दे लिया संक्रण DSP2 होता है तो DSP2 में संदचना जो बनती है वो वर्ग संतली संदचना बनती है वर लोन पेर इलेक्ट्रॉन देंगे चार सानेड जोंगे इसको लोन पेर इलेक्ट्रॉन देंगे तो इसका कारवन जोगा इसको लोन पेर इलेक्ट्रॉन देता है और बाहर की तरफ आप लगा दोगे क्या 2 माइनस बास में बाहर की तरफ आपने क्या लगा दिया 2 माइनस कि यह अनुचुम्बकी क्यों है ठीक है और वो भी सह से रुकता आवंद सिधान्द के अनुसार तो चली देखते हैं इसको अब देखें अनुचुम्बकी के केस में आप देखते हो तो आपको समय में आता है कि कोई भी योगी जिसमें आयूगमित इलेक्ट्रॉन होता है चुम्बकी होता है तो अब आमने क्या करा है कि एक पाम किया कि सबसे पहले यह एकि rock 결제 हुआ हमको पता होनी चाहिए तो निकल की योग जो होता है वो इस आवेश के बराबर हो जाता है अब ये क्या हो जाएगा ये हो जाएगा एक्स माइनस फूर बराबर क्या हो जाएगा माइनस टू तो यहाँ पर एक्स बराबर माइनस टू प्लस फूर यानि कि एक्स बराबर हो जाएगा प्लस टू तो यहाँ पर प् 3D8, फिर 4S पे 0, 4P पे 0 जाएगा, ठीक है ना, अब यहाँ पर दिखो, यहाँ पर हमने 3D8 कर दिया, तो 3D के 8 electron दिखाना पड़ेगा, यह सारा का सारा systematic way में आपको पूरा पूरा लिखना पड़ेगा, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 हो गया, और 4S के electron 0 हो गया, और 4P के electron कितने हो गया, यह 0 हो गया, तो यह 3D8 हो गया, मेरे पास यह 4S 0 हो गया, और 4P 0 हो गया, अब क्लोराइड आयन आ रहा है किससे बंद बनाने के लिए इस निकल से बंद बनाने के लिए आ रहा है, ठीक है, तो निकल से बंद बनाने के लिए आ रा रहा है तो इनके उलेक्टरॉणों में हल चल वोगी ऑध मैटल के आईनों को पैर अप नहीं कर पाता है तो जम नहीं कर पाता है तो फई वह फिर इसका मतलब धातों के उलेक्टरॉण ऐसे रहें चार क्यों चाजिए क्योंकि चार लिगेंड जो होंगे वो बंद बनाने के लिए आएंगे वो डोनेशन करेंगे तो वो चार अब S वाले और 3P वाले आएंगे यानि संक्रन जो होगा वो क्या हो जाएगा SP3 हो जाएगा, SP3 संत्रण होगा और 4 के 4 कच्छक मिलके नए 4 hybrid orbital बनाएंगे और जिनका उर्जा इस तरज होगा वो क्या होगा, सेम होगा अब यहाँ पर chloride आएगा और 4 के 4 chloride आएगा यहाँ पर अपने lone pair electron को donate कर देंगे तो यहाँ पर donate कर दिया अब यह आप देखरे हो कि यह धातु के कच्छक में कहीं पर भी आपको आयुगमित electron दिखाई दे रहे हैं तो आपको होगे सर हाँ, यहाँ पर हमको 2 आयुगमित electron दिखाई दे रहे हैं तो जब 2 आयुगमित electron है तो यह कैसा हो जाएगा? अनुचुम्ब की प्रक्रति को शो करेगा यह बात आपको समझ में आ गई है अब एक बाद बताओ SP3 अगर संक्रण होता है तो कौन सी संदचना होती है तो चतुषफल की यह संदचना होती है इसका मतरब है कि NICL4 2- की संदचना जोगी वो कैसी होगी चतुषफल की संदचना को हम देख लेते हैं यहां पर हो जाएगा NI, NI के उपर यहां पर यह क्लोराइड आइन इस तरह से आएगा यहां पर यह क्लोराइड आइन ऐसे आएगा यहां क्लोराइड आइन ऐसे आएगा और यहां क्लोराइड आइन ऐसे आएगा अब जब आपने चार क्लोराइड आइन दिखा दिये हैं तो फिर आपको निकल पे भी आउक्सिक्राइन संक्या दिखानी पड़ेगी प्लस टू तो ये हो जाएगा इस तरह से इसकी सनचना हो जाएगी तो ये चतुषफल की जोगी वो सनचना यहाँ पर बन जाएगी आप इस तरह से आपको पूरा लिखना है दोनों के बारे में लिखना है और लिखने के बाद में दो लाइने लिख देनी है क्लोराइड आइन जो होता है वो दुर्बर लीगेंड होता है इसकी बज़े से ये निकल के दो इलेक्ट्रॉन की पेरिंग नहीं कर पाता है उनको युगनित नहीं कर पाता है और नहीं कर पाने की बज़े से ये दो रो इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो आयुगमित रहते हैं और आयुमित रहने की बज़े से यही इलेक्ट्रॉन चुम्बक की तरफ अकर्शित होते हैं जो कि NICL42- के अनुचुम्बकी बिवार को दर्शाता है ठीक है और यहाँ पर SP3 संकरण है इस बज़े से चतुषफल की संद्शना यहाँ पर होती है तो इस तरह से पॉइंट और इस कोस्ट्रों को कंप्लीट करते हैं कोस्ट्रों करते हैं करा कि NICL42- अनुचुम्बकी है जबकि NICL42- प्रतिचुम्बकी है यहाँ दोनों चतुषफल की संद्शना वाले हैं यानि कि दोनों चतुषफल की है तो ऐसा क्यों इसको आपको explain करना है आपको बताना है त चाहें तो crystal field से भी आप यहां पर समझा सकते हैं जो आपको समझ में आए क्योंकि यहां पर ऐसा कुछ दिया नहीं है लेकिन आप सब्सक्राइब सिद्धान से भी समझाएंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है तो चलिए हम यहां पर देख लेते हैं तो पहला जो है मेरे पास क को देखते समय इसका इसकी संचना बनाते समय और इसके बारे में बताते समय हमको यह समझना है कि निकल पर ऑक्सिक्राण संख्या क्या है तो निकल पर ऑक्सिक्राण संख्या हमने यहां पर मान लिया क्या है एक्स है क्लोराइड में आपको पता है सील पर माइनस वन तो 4 और ये माइनस 1 बराबर क्या हो जाएगा बराबर क्या हो जाएगा बराबर हो जाएगा माइनस 2 क्योंकि इनका सम प्लस इसका सम बराबर ये हो जाता है तो इससे आप से आप देखो तो x माइनस 4 बराबर माइनस 2 आएगा तो x बराबर माइनस 2 प्लस 4 यानि x बराबर प इसको आरगन को तो फिर हो जाएगा 3D8 और फिर यह 4S0 फिर 4P0 इस तरह से हम यहाँ पर इसको लिख देते हैं अब 3D8 में अगर आप देखो तो 3D8 में निकल पर अगर हम देखें तो निकल पर कितने एक्ट्रॉन है 1,2,3,4,5,6,7,8 और 4S पर कितने 0 और 4P कितने हैं लेक्ट्रॉन जीरो ठिक अब क्लोराइड आइन इससे बॉन्ड बनाने के लिए आता है तो जब कोई भी लिगेंड बॉन्ड बनाने आता है तो मैटल के इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वो उनमें मुवमेंट होता भी है और नहीं भी होता है ये डिपेंड करता है कि लिगेंड कितना ज्यादा प्रबल है कितना स्ट्रॉंग है प्रबल लिगेंड जो होते हैं वो क्या करते हैं वो इलेक्ट्रॉन को युगमित कर देते हैं और अगर वो इलेक्ट्रॉन को युगमित करते हैं तो उसकी बज़े से इनका करेक्टर जो और यह कौन करता है यह करता है दुर्वल लीगेंड तो एक्चल में क्लोराइड आइन कैसा होता है क्लोराइड आइन एक दुर्वल लीगेंड होता है और दुर्वल होने की बज़े से यह इन इलेक्ट्रॉन की पेरिन नहीं कर पाता तो अब अगर इन लीगेंड को अपने द जिनका ऊर्जा लेवल सेम होता है अब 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 क्लोराइड आएंग जो है वो आएँगे और इनमें डोनेट कर देंगे एलेक्ट्राउन प्यर को डोनेट कर दिया अब जब धातू के ऑर्बिटल को देखें धातू के कच्छक को देखें तो यहां पर आपको सव्ण में आ र फलकी है कैसी संद्चना है चेत्व संद्चना है यानि कि निकल जोगा वो कुछ इस तरह से आएगा यह क्लुराइड और यहां पर यह क्लुराइड और इस चाज तरफ आप लगा दूगे क्या 2- जैसे यह बना हुआ है तो यह चतुषफल की सलेचरा को प्रदर्शित करेगा तो अब आप इसमें क्या लिखोगी आप इसमें लिखोगी निकल के उपर में प्लस टू ऑक्सीकरन संख्या होती है जिसकी बज़े से इसका इलेक्ट्रोनिक विन्याज 3D8, 4S0, 4P0 होता है अब यानि इसके आगे 4D करेंगे तो वो भी 0 हो जाएगा अब जब क्लोराइडाइन इस पर बांड बनाने आता है बंद बनाने के लिए आता है उपसे स्योडियक बंद बनाता है तो उस केस में क्लोराइडाइन के दुरबल होने की बज़े से धातु के इलेक्ट्रोन की का य इस योगिक के अनुचुम्ब की लेक्षण की को दिखाते को प्रदर्शित करते हैं क्योंकि यह यह यहोगिक जो होता है वो चुम्ब की तरफ आकर्शित हो जाता है यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर एक 103P के ओर्विटल यहाँ पर लिए गये हैं कच्छक लिए लेबल समान होगा और उन पर चार क्लूराइड आइन जो लीगेंड की तरह हैं वो अपने लोन पर इलेक्ट्वान को डोनेट करके चत्यसफल की संद्रचना का निर्माण करते हैं तो इस तरह से सह सिर्थता सिधान की आधार पर आप यह बता सकते हो कि NICL4 2- जो है वो कैस प्रति चुमकी नेचर का है और साथी साथ चत्यसफल की संद्रचना भी दिखाता है अब चलिए हम देखते कि NICL4 जो होता है वो प्रति चुमकी है तो ऐसा क्यों ठीक है तो चलिए देख लेते हैं इसको अब हमने क्या किया NICL4 ले लिया यहां पर भी आपको क्या करना है निकल की ऑक्सिक्राण संक्या पता कर दी है तो निकल की ऑक्सिक्राण संक्या एक्स मांदी प्लस अब देखें यह जो है वो इसको बोलते क्या है इसको बोलते कार्बन मोनो ऑक्साइड इसको क्या बोलते हैं इसको बोलते कार्बन मोनो ऑक्साइड ठीक है ना लेकिन जब यह धातू के साथ होता है तो इसका नाम बदल जाता है और इसको हम नाम देते कार्बो निल तो यहां पर निकल कैसी यह यह क्या करता है लोन पर एलेक्टरान दे रहा है तो यह क्या करता है लीगेंड की तरह बेहार करेगा तो हम इसको नाम देदेंगे कारवनृन अच्छा अब CO जो होता है carbon monoxide कैसा ही होगी कितनी oxygen संख्या होगी तो आपको जीरो oxygen संख्या होगी क्योंकि CO जो होता है उदा सीन योगिक होता है तो ठीक है भाई 0 है तो कितने हैं यह 4 है और oxygen संख्या 0 और इन सभी कसम सभी कसम इसके उपर जो आवेस होगा उस पर आवेस तो 0 है यानि ये भी क्या होगा 0 हो गया तो इसका मलब X बराबर क्या होगा 0 हो गया यानि कि निकल पर oxygen संख्या क्या आ गई 0 आ गई अब निकल का परमाण कमांग कितना होता है निकल का परमड कमांगो तो 28 ऑक्सीटरान संग के 0 है तो 18 एलेक्टरॉन तो आपने यहाँ पर दे दी है इसको आरगन को उसके बाद में D पे कितने इलेक्टरॉन जाएंगे 8 और 4S पे 2 इलेक्टरॉन बही 28 एलेक्टरॉन होगे ना यहाँ से कोई इलेक्टरॉन नहीं निकल हो जाएंगे ठीक है और 4S पे 2 electron हो जाएंगे और 4P पे electron कितने होंगे जीरो तो यहां पर हो जाएगा 1,2,3,4,5,6,7,8 और 2 electron यहां पर हो गया अब CO आता है इससे अपने लोड इनर्जी लेबल में जाने शुरू हो जाते हैं यह 4th energy level यह कैसा है 3rd है और जाके pairing करना शुरू कर देते हैं तो जब pairing करना शुरू कर देते हैं तो फिर क्या हुआ होगा हुआ यह होगा कि अब 3D में जो है वो 8 की जगा कितने एलेक्ट्रोन हो गए 10 कितने एले C.O. है ना 4 C.O. जो होगे वह लोन पेर और इलेक्टरान को डोनेट करेंगे तो उन्हें 4 खाली खाली कच्चक चाहिए होगे तो चार कच्चक चाहिए तो भाई चारो को चारो यहाँ पे खाली हो गए और उसके बाद जो होगा C.O. आएंगे और इनको लोन पेर electron जो होगा वो donate कर देंगे तो इस तरह से नो ने donate कर दिया संक्रन क्या हो गओ लेकिन NICL4 जो था वो उन्wnचुम्पगी था क्योंगि दो unpaired electron थे बट यहाँ जरा सोचो, इसके पास में कोई Unpaired Electron है, आयुगमित है, ना सारे के सारी युगमित है, यहाँ पर कोई आयुगमित है क्या? नहीं सारे के सारे electron जो वो कैसे हैं यूगमित हैं तो सब यूगमित हैं तो इसका मतलब है कि ये कैसा हो जाएगा प्रतिचुम्ब की हो जाएगा ये कैसा nature को प्रतिचुम्ब की लेच्छन को प्रतिचुम्ब को प्रतिचुम्ब को प्रतिचुम्ब करेगा तो अब इसमें आ कोई आवेस नहीं था इस तरह से आपने इसको दिखा दिया आप यहाँ पर लिखोगे कि और चतुसफल की सन्रचना होती है लेकिन जो सीओ है वो प्रवलतम लीगेंड होता है और प्रवलतम लीगेंड होने की बज़े से वो 4S के इलेक्ट्रॉन को इनर्मोस्ट और्विटल में यानि कि आंतरी के 3D कच्छक में जो होता है भेज देता है और उसका युगमन कर देता है इस युगमन की बज़े से 4S के इलेक्ट्रॉन जो है और्विटल जो है वो खाली हो जाता है 4S कच्छक खाली हो जाता है और खाली कर देते हैं और चतुस्फल की समचना का निर्माण करते हैं एनाई सी यो होल फोर में सारे के सारे इलेक्ट्रोन युगमित होते हैं इसकी बज़े से प्रति चुम्ब की लच्छन को प्रदर्शित करता है जबकि एनाई सी लफोर टू माइनस यो है वो अनुचुम्ब की लच लिखना है और यह कंप्लीट करना है